हाइपोथेसिस मतलब कि अंदाज़ा लगाना, गेस करना, अजम्पशन और आइडिया। जैसे कि हम अंदाज़ा लगाते हैं कि जो स्टूडेंट सुबह नाश्ता करके जाते हैं मैथ का एग्जामिनेशन देने, वो जो है बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं उन स्टूडेंट्स से जो स्टूडेंट्स बिना ब्रेकफास्ट दिए किए जो है एग्जामिनेशन देने जाते हैं। तो ये क्या है, एक अंदाज़ा है। और hypothesis testing में क्या होता है, इसी अंदाजे को टेस्ट किया जाता है कि कितना हद तक ये सही था या फिर गलत था। क्लियर? तो हाइपोथेसिस का मतलब क्या हो गया, अंदाज़ा लगाना, गेस करना, आइडिया लगाना। A statistical hypothesis is a claim about an unknown population parameter value, यानी कि पॉपुलेशन की किसी पैरामीटर की जो वैल्यू को हम गेस करते हैं वही चीज़ स्टैटिस्टिकल हाइपोथेसिस कहलाती है। जैसे कि एग्जांपल तौर पे सपोज करें कि कोई जज है, वो अज्यूम करता है कि a person charged with a crime is innocent, यानी कि शुरुआत में क्या है, जज तो यही मान के चलेगा ना कि जो पर्सन जिसके ऊपर एलिगेशन लगाए गए हैं वो इनोसेंट है, लेकिन जब जो है लॉयर जो है एविडेंस प्रूफ करते हैं, जो भी हेयरिंग होती है, टेस्टिमनी सुनते हैं, उसके बाद उसको पता चलता है कि नहीं ये तो इसने जो है गुनाह किया है, और उसके फिर फाइनल वर्डिक्ट जो है वो जज सुनाता है। तो यानी कि hypothesis testing के बाद फाइनल डिसीजन लिया जज ने ना, पहले हाइपोथेसिस बना लिया कि वो इनोसेंट है, लेकिन जब लॉयर ने एविडेंस प्रूफ किया और जब दोनों लोग पक्षों को सुना तो उसने फिर अपना वर्डिक्ट सुनाया कि नहीं ये जो है क्रिमिनल है। तो यही चीज़ hypothesis testing कहलाती है, यानी कि पहले आप अंदाज़ा लगा के चलते हो किसी चीज़ को, फिर उसके बाद जब उस पर स्टैटिस्टिक मेथड का यूज़ करके टेस्ट करते हो, फिर जो फाइनल रिजल्ट आता है तो आपको पता चलता है कि नहीं जो मैंने अंदाज़ा लगाया था वो गलत है और दूसरा सही है। तो हाइपोथेसिस क्या हो गया, a hypothesis is a statement to be tested about the true value of population parameter using simple statistics. तो hypothesis testing में क्या होता है कि जो हमने हाइपोथेसिस स्टेटमेंट दिया था उसको टेस्ट करते हैं, पॉपुलेशन पैरामीटर के ऊपर जो भी हमने हाइपोथेसिस दिया था उसको टेस्ट करते हैं यूजिंग सिंपल Statistics, यानी कि उस पॉपुलेशन में से कुछ सैंपल निकालकर उसके बेसिस पर जो हम क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो to test the validity of the claim और assumption about the population parameter. तो hypothesis testing क्या हो गया कि यहाँ पे क्या करते हैं कि हम टेस्ट करते हैं जो भी हमने अजम्पशन लिया था या फिर जो भी हमने अजम्पशन क्लेम किया है उसकी वैलिडिटी को। तो इस सैंपल इज ड्रॉन कैसे टेस्ट करते हैं, कोई सैंपल ड्रॉ करते हैं पॉपुलेशन से, उसको एनालाइज करते हैं और जो भी रिजल्ट आता है एनालिसिस करने पे वो चीज़ बताती है कि हमारा क्लेम ट्रू था या फिर नहीं था। क्लियर? Hypothesis testing में क्या होता है कि जो भी अंदाज़ा आपने किसी पॉपुलेशन पैरामीटर के ऊपर लगाया है उसको टेस्ट करने के लिए उस पॉपुलेशन से हम कोई सैंपल लेते हैं और उस सैंपल को एनालाइज करते हैं, उसके बाद फिर रिजल्ट जो आता है उसके बेसिस पर हम ये क्लेम करते हैं कि हमारा जो हाइपोथेसिस था वो गलत था या फिर सही था। क्लियर? तो हाइपोथेसिस के कुछ स्टेप्स होते हैं। तो सबसे पहले कुछ चीज़ें जानना जरूरी है, कुछ टर्मिनोलॉजी जानना जरूरी है आपको, जैसे कि null hypothesis और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या होता है। तो null hypothesis को एच जीरो से और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एच वन से डिनोट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे null hypothesis. देखिए null hypothesis मतलब कि hypothesis which is initially assumed to be true, यानी कि शुरुआत में अभी आपको कुछ पता नहीं है कि क्या गलत है क्या सही है, लेकिन जो जज है उसको नहीं पता था कि ये क्रिमिनल है कि नहीं है, लेकिन इनिशियली वो क्या मान के चलता है कि हाँ ये क्रिमिनल नहीं है, यानी कि initially assume to be true although it in fact be either true और false based on the sample data, यानी कि बाद में वो हो सकता है कि गलत हो या सही हो, लेकिन हम इनिशियली उसको सही मान के चलेंगे।
जीरो क्या होता है? जीरो मतलब ये जो एच जीरो एच जीरो से डिनोट करते हैं ना नल हाइपोथेसिस को, तो इसका मतलब होता है कि no difference between sample statistics and parameter value. तो जो भी हमने पैरामीटर वैल्यू दिया है और सैंपल स्टैटिस्टिक्स उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो hypothesis testing requires that the null hypothesis be considered true until it is proved false on the basis of result observed from the sample data. मतलब कि hypothesis testing में नल हाइपोथेसिस को तब तक हम सही मानेंगे जब तक कि सैंपल डेटा को स्टडी करके हमने उसको गलत प्रूफ नहीं किया। यानी कि क्रिमिनल को तब तक इनोसेंट समझा जाएगा जब तक कि लॉयर ये प्रूफ ना कर दे कि वो क्रिमिनल जो है इनोसेंट नहीं है। क्लियर? तो यही चीज़ नल हाइपोथेसिस कहलाती है। तो नल हाइपोथेसिस को हम एच जीरो से डिनोट करते हैं और इसकी जो वैल्यू होती है या तो mu is less than equal to mu zero होगा, या तो mu is greater than equal to mu zero होगा, या फिर mu is equal to zero होगा, यानी कि इक्वल जरूर होगा। ठीक है, तो इसी से हम डिनोट करते हैं। म्यू मतलब कि पॉपुलेशन मीन हो गया और म्यू जीरो का मतलब हो गया कि हाइपोथेसाइज्ड वैल्यू ऑफ म्यू, यानी कि पॉपुलेशन मीन के लिए जो भी हमने हाइपोथेसिस बनाई है। और इसमें से कोई एक ही साइन आप यूज करोगे, या तो mu is equal to mu zero, या तो mu is less than equal to mu zero, या फिर mu is greater than equal to mu zero, यानी कि इक्वल जरूर होगा। क्लियर? अब दूसरा जो टर्म आता है that is alternative hypothesis. ये क्या है? जस्ट अपोजिट है नल हाइपोथेसिस का। यानी कि अगर हम नल हाइपोथेसिस में ये कह रहे हैं कि क्रिमिनल इनोसेंट है, तो अल्टरनेटिव क्या हो जाएगा कि क्रिमिनल इनोसेंट नहीं है। ठीक है, उल्टा हो जाएगा। यानी कि अगर हम कह रहे हैं कि mu is equal to mu zero, तो यानी कि अल्टरनेटिव क्या हो जाएगा? Mu is not equal to mu zero. Clear? तो hypothesis concluded to be true if the null hypothesis is rejected, यानी कि अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस तभी ट्रू होगा जब नल हाइपोथेसिस रॉन्ग होगा। क्लियर? तो in other words the alternative hypothesis states that specific population parameter value is not equal to the value stated in the null hypothesis, यानी कि जो पॉपुलेशन पैरामीटर की जो स्पेसिफिक वैल्यू है वो नल हाइपोथेसिस के बराबर नहीं है। कैसे लिखेंगे इसको? H one is not equal, mu is not equal to mu zero, यानी एच वन यानी कि अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस और म्यू जो है वो म्यू जीरो के इक्वल नहीं है। हमने इससे पहले क्या इस क्वेश्चन दिखाई कि mu is equal to mu zero, या फिर mu is greater than equal to mu zero, या फिर mu is less than mu zero. Clear? Less than and equal to mu zero. लेकिन अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस में क्या हो जाएगा? Mu is not equal to mu zero, या फिर है ना कि mu is less than mu zero, या फिर mu is greater than mu zero. Clear? तो आप यहाँ पे कंपेरेटिव देखिए, अगर हम ये कहते हैं कि नल हाइपोथेसिस में कि mu is equal to mu zero, तो अल्टरनेट क्या हो जाएगा? Mu is not equal to mu zero. अगर हम ये कहते हैं अल्टरनेट हाइपोथेसिस में कि म्यू इज लेस देन और इक्वल टू म्यू जीरो, तो एच वन क्या हो जाएगा? Mu is greater than mu zero. अगर हम ये कहते हैं कि अल्टरनेटिव नल हाइपोथेसिस में कि mu is greater than equal to mu zero, तो एच वन क्या हो जाएगा? Mu is less than mu zero. ठीक है, तो जस्ट अपोजिट होगा। नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या होंगे? जस्ट अपोजिट होंगे। तो अब इसी तरीके से इसमें हाइपोथेसिस जब हम देते हैं तो इसमें एक डायरेक्शनल हाइपोथेसिस होता है और एक नॉन डायरेक्शनल होता है। डायरेक्शनल हाइपोथेसिस यानी कि जो कोई डायरेक्शन दिखा रहा हो, जैसे कि हम ये मान लेते हैं नल हाइपोथेसिस में कि there is no difference between the average pulse rate and of man and women, यानी कि मैन और वुमेन के जो एवरेज पल्स रेट होता है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। हमने डायरेक्शन दे दिया कि नहीं है, और इसका जस्ट अल्टरनेट क्या हो जाएगा? Man have lower average pulse rate than women do, यानी कि मैन का जो एवरेज पल्स रेट होता है वो कम होता है देन वुमेन, ठीक है। तो ये डायरेक्शनल हाइपोथेसिस हो गया। इसी तरीके से नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस होता है, यहाँ पे डायरेक्शन नहीं मिलता, यानी कि सपोज करिए कि हमने कह दिया कि men and women have same verbal abilities, clear, तो कोई भी डायरेक्शन नहीं है, ठीक। वहीं पे एच वन क्या हो जाएगा इसका, men and women have different verbal abilities, clear. तो इस तरीके से डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस को आप पहचान सकते हैं। अब बात कर लें, एक इंपॉर्टेंट टर्म है that is level of significance, यानी कि इसको हम डिनोट करते हैं अल्फा से। Level of Significance मतलब क्या होता है कि the probability of rejecting a true null hypothesis due to sampling error, यानी कि जो हमने null हाइपोथेसिस जो हमने माना है उसको जब हम सैम्पलिंग एरर की वजह से रिजेक्ट कर देते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं Level of Significance, यानी कि कितना लेवल है कि आप जो है null हाइपोथेसिस को सही होते हुए भी रिजेक्ट कर सकते हो, तो उसको Level of Significance कहते हैं। तो the likelihood of rejecting a null hypothesis when it is true, यानी कि null हाइपोथेसिस ट्रू होने के बावजूद भी उसको रिजेक्ट करने की क्या चांसेस हैं। It is the risk of a decision maker takes of rejecting the null hypothesis when it is very when it is really true. The guide provided by the statistical theory is that this probability must be small. तो यानी कि जो रिसर्चर हुए हैं, जो गाइड हुए हैं, वो ये कहते हैं कि जो ये प्रोबेबिलिटी है कि इसको हम जो है रिजेक्ट कर सकते हैं null हाइपोथेसिस ट्रू होने पर भी, तो इस ये जो है बहुत कम रखी गई है। ट्रेडिशनली जो अल्फा की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव होती है कंज्यूमर रिसर्च प्रोजेक्ट के केस में, zero point zero one quality assurance के केस में and zero point one zero political polling के केस में जो है इसको रखा जाता है। तो Level of Significance क्या डिनोट करता है कि क्या लेवल है, यानी कि किस हद तक जो है आप null हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर सकते हो उसके सही होने पर भी, तो वही चीज़ क्या कहलाती है Level of Significance. वहीं पे कुछ एरर्स आते हैं हाइपोथेसिस में, कुछ एरर्स भी होते हैं जिसको हम कहते हैं टाइप वन एरर और टाइप टू एरर, क्लियर। तो एरर इन हाइपोथेसिस, तो सपोज करें कि जब एच जीरो यानी कि null हाइपोथेसिस करेक्ट है, when null hypothesis is correct, और जो है आप उस null हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेते हो तो ये क्या होगा, करेक्ट डिसीजन होगा, और इसको हम डिनोट करते हैं वन माइनस अल्फा, क्लियर। यहाँ पे क्या हो गया कि null हाइपोथेसिस करेक्ट है और आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो डिसीजन करेक्ट हो गया, तो कोई एरर ही नहीं हुआ, तो यहाँ पे इसको हम डिनोट करते हैं वन माइनस अल्फा। लेकिन null हाइपोथेसिस करेक्ट था और उसको आपने रिजेक्ट कर दिया, null हाइपोथेसिस करेक्ट था और आपने उसको रिजेक्ट कर दिया, तो ये क्या हो गया, ये टाइप वन एरर हो गया, और इसको डिनोट करते हैं अल्फा से, क्लियर, याद रहेगा। null हाइपोथेसिस करेक्ट है, उसको एक्सेप्ट कर लिया तो वन माइनस अल्फा, और वहीं पे null हाइपोथेसिस सही था लेकिन उसको रिजेक्ट कर दिया तो अल्फा और या फिर टाइप वन एरर कहेंगे। अब दूसरी कंडीशन आती है कि जब null हाइपोथेसिस जो है वो फॉल्स हो, तो null हाइपोथेसिस जब फॉल्स होता है तो उस केस में अगर आप उसको एक्सेप्ट कर लेते हो तो ये टाइप टू एरर होगा, यानी हम बीटा से डिनोट करते हैं। वहीं पे उसको अगर आप रिजेक्ट कर देते हो तो ये टाइप, ये जो है करेक्ट डिसीजन होगा, ये क्या होता है वन माइनस बीटा, ठीक है। तो null हाइपोथेसिस करेक्ट है और आपने उसको रिजेक्ट कर दिया तो type one error, null hypothesis गलत था उसको एक्सेप्ट कर लिया तो type two error. Type one error को अल्फा से, टाइप टू एरर को बीटा से डिनोट किया जाता है, क्लियर। null हाइपोथेसिस गलत है, एक्सेप्ट कर लिया तो type two error, null hypothesis सही है, रिजेक्ट कर दिया तो टाइप वन एरर। अब बात कर लें स्टेप्स की। हाइपोथेसिस में मेनली चार स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला होता है कि state the null hypothesis and alternate alternative hypothesis, यानी कि आपके अकॉर्डिंग null hypothesis क्या होगा और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या होगा उसको स्टेट करिए, ठीक है। जैसे कि अभी बताया कि जो मैन और वुमेन का वर्बल एबिलिटी है वो सेम होता है, ये हमने null hypothesis मान लिया तो जस्ट उसका अपोजिट होगा कि सेम नहीं होता है, वो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस हो गया। स्टेप टू क्या हो जाएगा, state the level of significance, यानी कि किस हद तक जो है आप चांसेस हैं, प्रोबेबिलिटी है कि आप null hypothesis सही होने पर भी उसको रिजेक्ट कर दोगे। 0.05 है, 0.10 है, उसके हिसाब से जो है आप स्टेट Level of Significance को बताइए, ठीक है। Then step three, establish critical और रिजेक्शन रीजन, यानी कि जो क्रिटिकल और रिजेक्शन रीजन है उसको जो है स्टैब्लिश करिए। रिजेक्शन रीजन मतलब कि range of value that will lead to the rejection of null hypothesis, यानी कि किस रेंज तक की वैल्यूज़ को आप जो है null hypothesis को रिजेक्ट कर देंगे। और उसके बाद आता है स्टेप फोर। स्टेप फोर यानी कि select the suitable test of significance और टेस्ट Statistics, यानी कि कौन सा टेस्ट Statistics आप जो है लगाएंगे, सूटेबल hypothesis testing मेथड लगाएंगे, T test, Z test, F test, chi square test, ये कौन सा मेथड लगाएंगे वो इस पर डिपेंड करता है। तो ये चार स्टेप होते हैं। सबसे पहले आपको null hypothesis या फिर अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस डेवलप करना है, उसके बाद Level of Significance को आइडेंटिफाई करना है, देन क्रिटिकल रीजन क्या हो गया, रिजेक्शन रीजन क्या होगा वो आइडेंटिफाई करना है, और फिर उसके बाद सूटेबल मेथड यूज़ करके उसको टेस्ट करना है। That is hypothesis testing. Wish you all the best, keep watching.